Bismillahirrahmanirrahim. Honorable teachers, respected parents and dear students, Assalamu alaikum. Today we will discuss about mathematics grade 5. I am Waqas Ahmed and I am the main author of this textbook. In this book we will discuss about how to use the book. देखें, जैसे ही बुक का मेन पेज आप फ्रंट पेज आप ओपन करते हैं तो आपको इनर टाइटल पेज नजर आता है। आफ्टर that आप प्रीफेस देखेंगे। प्रीफेस में वो चीजें बताई गई हैं कि किस तरह हम लोग इस सीरीज को लेकर चले हैं या कैसे हमने डेवलप की है। After that how to use, कि किस तरह आपने इस बुक को यूज करना है। नेक्स्ट मेन पॉइंट को देखें कि मेन है QR codes, then themes, themes कौन सा यूज किया है during the development of this text book. Remember, home activity, activity, think, for information, teachers guidelines, projects, keywords, glossary, index and then bibliography. आप देखें कि आपको ये एक बॉक्स मिलेगा अक्सर जगहों पे जब आप बुक को स्टडी कर रहे होंगे। इस बॉक्स का मतलब यह है कि जैसे ही इस क्यूआर कोड को आप स्कैन करेंगे तो आपको उस पार्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड जिस पेज के ऊपर या जिस टॉपिक के सामने ये क्यूआर कोड होगा उस टॉपिक से रिलेटेड आपको वीडियो लेक्चर अवेलेबल होगा। आफ्टर that एक आपको इस तरह का बॉक्स नजर आएगा जिसमें यह चीज बताई गई है मेन पॉइंट्स। रिमेंबर, यहां पर हम लोग टॉपिक को डिस्कस करते जा रहे हैं, वहां, अ, उस टॉपिक के अंदर हमें लगा है कि ये जो पॉइंट है ये आपको याद रखना जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल कि आप numbers up to 1 million study कर रहे हैं, हर, जब आप राइट से टू लेफ्ट की तरफ डिजिट्स को काउंट करते हैं तो हर 3 डिजिट के बाद कॉमा आता है। ये जो ये मेन पॉइंट था कि हर 3 डिजिट के बाद कॉमा आएगा ताकि आपको रीड और राइट करने में नंबर्स को आसानी हो, तो वो जो है वो हमने वो मेन पॉइंट्स रिमेंबर के बॉक्स में इनक्लोज कर दिए हैं। आफ्टर that आप इस तरह का बॉक्स देखेंगे। इस बॉक्स में आपको होम एक्टिविटी है, आपके टीचर ने क्लास में टॉपिक को डिस्कस किया, उस टॉपिक को डिस्कस करने के बाद आपको एक्टिविटी दी कि आपने ये घर पे जाके परफॉर्म करनी है ताकि आपको पता चले जो टॉपिक आपकी क्लास में डिस्कस हुआ है, जो आपने स्टडी किया है, उसको आपने अपनी डेली लाइफ में कैसे यूज करना है। तो आपने हर जो, अ, होम एक्टिविटी है उसको लाजमी परफॉर्म करना है। एंड then आ जाता है एक्टिविटी का बॉक्स।
ये होम एक्टिविटी के अलावा आपकी टीचर के साथ आपने क्लास में या out of the class activities को परफॉर्म करना है। फॉर एग्जाम्पल आपके क्लासरूम में है, आपकी टीचर आपको बुलवाती हैं और कहती है कि यहाँ पर ये बॉक्सेस पड़े हैं, ये नंबर्स पड़े हैं, इनको मिक्स करें, फिर रैंडमली नंबर्स को कलेक्ट करें। So this is the activity. इस तरह की एक्टिविटीज जो हैं ये इस एक्टिविटी बॉक्स में इनक्लोज होंगी। आफ्टर that ये थिंक है। थिंक इस तरह के क्रिटिकल क्वेश्चंस हैं जो कि आपको पार्टिकुलर टॉपिक के अंदर थिंक के बॉक्स में मिलेंगे कि जैसे ओपन माइंडेड जो क्वेश्चन होते हैं या ओपन बुक क्वेश्चन होते हैं वो आपको बता दिया जाता है कि इसके ऊपर सोचें कि ये क्या बनता है। जिस तरह इस बॉक्स में ये क्या चीज है कि इस जो आ, आपके पास सनफ्लावर है उसको खोल के देख, उसको देखेंगे तो उसके अंदर जो यहां पर सीड्स होते हैं वहां पर एक पैटर्न बन रहा होता है, तो आपने उस पैटर्न को रिकॉग्नाइज करना है ये क्या चीज है। सो, इस तरह का उसको आपने सोचना है। इस तरह के क्वेश्चंस भी आपको या इस तरह के बॉक्स में मिलेंगे जो कि आपको सोचने पे मजबूर करेंगे। And then <coughs> means for information का बॉक्स है। फॉर इंफॉर्मेशन के बॉक्स में मेन जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जिसके बारे में आपको पता चले कि आपने आपके लिए नहीं हो, वो इंफॉर्मेशन यहां पर गिवन है। For example zero is neither prime number और नॉर कंपोजिट। इसके अंदर ये मैंने एग्जांपल दिया है, जीरो जो है ना तो प्राइम नंबर है और ना तो ना ही कंपोजिट नंबर है, ये दोनों नहीं है। क्योंकि हम आप लोग जब इस बुक को स्टडी करेंगे इसके सेकंड यूनिट में प्राइम और कंपोजिट नंबर के बारे में डिस्कस करेंगे फैक्टर्स एंड मल्टीपल वाले यूनिट में। एंड then वहां पर जो मेन इंफॉर्मेशन है वो इस तरह के रेड कलर के बॉक्स में इनक्लोज कर दी गई है। तो स्टूडेंट्स अब आ जाए नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है, देखिए टीचर्स गाइडलाइन। जैसे ही आपको ये बॉक्स नजर आए टीचर्स गाइडलाइन का, तो आप समझ जाएं कि यहां पर टीचर्स के लिए इंस्ट्रक्शन है कि किस तरह टीचर ने पार्टिकुलर टॉपिक को डिस्कस करना है थ्रू एग्जाम्पल्स, थ्रू एक्टिविटीज। ये सारी इंस्ट्रक्शन टीचर के लिए दी गई हैं कि यूनिट में यहां पर जरूरत महसूस हुई है कि आपने बच्चों को इस तरह गाइड करना है। एंड then project, आपको बुक के अंदर हर एक्सरसाइज के बाद ये बॉक्स नजर आएगा। इस बॉक्स के अंदर जो है इंस्ट्रक्शन या प्रोजेक्ट दिया हुआ है कि जैसे ही टॉपिक खत्म होता है उस टॉपिक से रिलेटेड आपने कोई ना कोई प्रोजेक्ट कंप्लीट करना होता है। <clears throat> Next हमारे पास जो बॉक्स आता है वो कीवर्ड्स का है। कीवर्ड्स के जो, जो मेन इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स हैं या कीवर्ड्स हैं उनको हम लोगों ने इस बॉक्स में इंक्लूड कर दिया है। आफ्टर that glossary का बॉक्स है। <clears throat> ये बुक के आंसर्स वाली पेज के ऊपर एंड के आंसर्स के बाद जो पेज आता है वो ग्लॉसरी का है। उसमें आप देखेंगे उसमें पूरी बुक के अंदर जो मेन डेफिनेशन यूज हुई हुई है वो इस पेज के ऊपर भी डिपेक्ट कर दी गई हैं। आफ्टर that index का पेज आता है। इंडेक्स में क्या है, जो मेन एक्शन वर्ड्स हैं वो एक्शन वर्ड्स इस इंडेक्शन पे, इंडेक्स वाले पेज में दे दिए हैं और इसमें मे पेज नंबर सात दे दिए। फॉर एग्जांपल प्राइम नंबर्स हैं, प्राइम नंबर्स के बारे में, प्राइम नंबर्स किस पेज के ऊपर हैं तो वो वहां पर पेज नंबर राइट कर दिया है। एंड then composite किस कंपोजिट नंबर्स किस पेज के ऊपर है वो राइट कर दिया है। एट the end जो है बिब्लोग्राफी है। बिब्लोग्राफी में लिंक्स दिए हुए हैं बुक्स के और फिर वेबसाइट्स के, कि जो हम लोगों ने during the development of this book जो मेन अथेंटिक बुक्स थी या लिंक्स थे हमारे पास हेल्पिंग मटेरियल वो यूज किया है, वो यहां पर मेंशन कर दिया है। अब आ जाए कंटेंट की तरफ के कंटेंट हमने किस तरह इस बुक में एलेबोरेट किया है। <clears throat> यूनिट वन है, मैं एक यूनिट का आपको बताऊंगा, बाकी सारा पैटर्न उसी तरह डिफाइन हुआ हुआ है। सबसे पहले मेन टॉपिक है, टॉपिक के बारे में बता दिया है कि ये टॉपिक इस पेज के ऊपर है और उसके बाद उसकी exercise and then next topic then उसकी एक्सरसाइज। जहां पर जरूरत पड़ी हमें एसएलओ की तो वहां पर हमने एसएलओ भी मेंशन कर दिए हैं। तो सेम लाइक जो पैटर्न है कंटेंट का वो सबका सेम है। तो स्टूडेंट्स अब देखें, ये मैं एक आपको यूनिट बताता हूं यूनिटरी मेथड का। हर यूनिट जो है इसी तरह एलेबोरेट हुआ हुआ है, इसी तरह एक्सप्लेन हुआ है बुक के अंदर। देखें राइट के ऊपर आपको क्यूआर कोड मिलेगा और इस क्यूआर कोड में जैसे ही आप इसको स्कैन करेंगे तो इस टॉपिक, इस जो यूनिट है इसका इंट्रोडक्शन वहां पर अवेलेबल होगा। मेन जो एसएलओज है वो इस पेज के ऊपर डिपेक्ट कर दिए गए हैं। जो कंटेंट्स थे मेन टॉपिक्स वो बुक इसके बुक यूनिट के अंदर डिस्कस हुए हैं। यहां पर सिर्फ एसएलओज को राइट किया गया है। एंड then ये जो फ्रिज लगाई हुई है इसमें कुछ यहां पर बॉक्सेस हैं, कुछ बोटल्स हैं, वाटर बोटल्स, मींस के ये किस चीज का आइडिया दे रही हैं, ये चीज आपने देखनी है। देखें फॉर एग्जांपल हमें वन बुक वन जो है बोतल उसकी प्राइस का पता है, हमने 50 बोटल्स की प्राइस फाइंड करनी है, तो हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। मींस के या फिर मैक्सिमम चीजों की वैल्यू गिवन है और आपने वन चीज की फाइंड करनी है, तो इस तरह के जो क्वेश्चंस आएंगे वो यूनिटरी मेथड में आएंगे। तो ये चीज जो है उस चीज को एलेबोरेट कर रही है और ये डेली लाइफ में हम लोग इस तरह यूज कर रहे होते हैं। इस यूनिट को किस तरह क्लोज किया गया है, एंड पे रिव्यू एक्सरसाइज दे दी है। रिव्यू एक्सरसाइज में देखें कि इसमें फर्स्ट में हम लोगों ने एस ओ वो एमसीक्यूज दे दिए हैं। एमसीक्यूज तीनों कैटेगरी से रिलेटेड है, knowledge based, reasoning and then applications. ये आपको इसमें सारी चीजें अवेलेबल होंगी। एट द एंड इस यूनिट को हमने समराइज कर दिया है मेन डेफिनेशंस के साथ। मेन डेफिनेशन क्या है? For example unitary method is obtained by Greek letter unit which means one. ये एक मेन की पॉइंट था। इसी तरह जितने की पॉइंट्स और डेफिनेशंस हैं इस यूनिट में यूज हुई वो सारी की सारी समराइज कर दी हुई हैं। तो स्टूडेंट्स अब आ जाए डिस्क्रिप्शन बॉक्स की तरफ। जैसे ही आप इस लिंक को ऑनलाइन जाकर क्लिक करते हैं तो आपको इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से लेसन प्लान, एक्स्ट्रा एक्टिविटी और PowerPoint presentation about the particular lesson या एसएलओ वो आपको अवेलेबल होंगी। Students, I hope you understand. Thank you very much. इंशाअल्लाह we will see in our next lesson. अल्लाह हाफिज।